International politics unit third, first topic foreign policy and its determinants. Foreign policy क्या है पहले ये समझते हैं। In simple terms foreign policy is the output of state into a global system. Simple शब्दों में अगर कहें तो foreign policy एक स्टेट का आउटपुट है ग्लोबल सिस्टम में, यानी कि एक स्टेट क्या चाहता है, ठीक है, स्टेट की क्या डिमांड्स हैं ग्लोबल सिस्टम से, उसके foreign policy निर्धारित करता है। पॉलिसी का क्या मतलब है? पॉलिसी एक गाइड टू एन एक्शन और set of actions intended you to realise the goals of an organisation that it has set for itself. Organisation का मतलब सबसे पहले जानते हैं। ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे foreign policy के तहत मतलब है कि डिपार्टमेंट ऑफ फॉरेन अफेयर्स या मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स की बात करें, जो फॉरेन अफेयर्स से डील करती है ऑर्गेनाइजेशंस का यहाँ पे ये मतलब है। तो पॉलिसी एक तरीके का गाइड है उन एक्शंस के लिए जो ऑर्गेनाइजेशंस के गोल्स जो बनाए गए थे वो उनको पूर्ण कर सके। यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने कुछ अपने गोल्स बनाए थे कि हम इस इस देश से अच्छे रिलेशन रखेंगे, तो उनको एक पॉलिसी गाइड करेगी कि उन गोल्स को हम कैसे अचीव कर सकें, समझें? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फॉरेन का क्या मतलब है कि कोई भी जो सोवरीन बाउंड्री से बाहर हो, इंडिया की सोवरीन बाउंड्री के बाहर पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, इस तरीके से फॉरेन का मतलब कि जहां एक सोवरीन का शासन ख़त्म हो और उसके आगे की बाउंड्री जो कुछ भी हो वो सब फॉरेन होती है। Territorial sovereign units that exist beyond the legal boundaries of a particular state. Legal boundaries के बाहर जितने भी आ जाती हैं बाकी सोवरीन यूनिट्स वो सब फॉरेन हैं। ठीक है, तो देयरफॉर फॉरेन प्लस पॉलिसी, यानी कि foreign policy का यहाँ मतलब है एक तरीके की set of guidelines, set of guidelines to choices being made about people, places and things beyond the boundaries of state concern. तो यानी कि foreign policy एक तरीके की गाइडलाइंस हैं कि अपने पीपल या दूसरे के पी-, दूसरे में रहने वाले लोग, अपनी प्लेसेस, दूसरे में दूसरी प्लेसेस और चीज़ें beyond the boundaries of state concern, यानी कि एक निश्चित स्टेट के बाहर की बाउंड्रीज, <clears throat> तो उनको गाइड करने के लिए कुछ गाइडलाइंस होती हैं, वो foreign policy set of guidelines कही जाती हैं। ठीक है, अब इसको डिस्कस करते हैं। पैडल, फोर्ड एंड लिंकन क्या कहते हैं? Foreign policy consist of courses of action which a state generally undertakes to realise its national objective beyond the limits of its own jurisdiction.
तो यहाँ पे देखिए लिखा है beyond the limits of its own jurisdiction, यानी कि अपनी सोवरीन स्टेट से बाहर की बात कर रहा है, नेशनल ऑब्जेक्टिव्स की बात हो रही है, ठीक है, और एक्शंस की बात हो रही है। तीन यहाँ पे वर्ड हैं, एक्शंस और नेशनल ऑब्जेक्टिव्स और beyond the limits of its own jurisdiction, यानी कि foreign policy उन एक्शंस पर बेस है जो एक स्टेट लेता है कि उसके राष्ट्र ऑब्जेक्टिव्स, नेशनल ऑब्जेक्टिव्स पूरे हों, लेकिन डोमेस्टिकली नहीं, वो दूसरे देश से, अपने बाउंड्रीज से बाहर। जैसे एक एग्जांपल देते हैं, इंडिया का एक कोई नेशनल ऑब्जेक्टिव है कि हमको ट्रेड के माध्यम से अफ़गानिस्तान से कुछ सामान मंगाना है। इंडिया का नेशनल ऑब्जेक्टिव है कि हमको अफ़गानिस्तान से या फिर ईरान से या फिर गल्फ़ कंट्री से ऑयल चाहिए। ऑयल तो क्रूड ऑयल या फिर ऑयल की डिमांड तो है ही भारत देश में, तो डिमांड लेकिन पूरी कहाँ से होगी? दूसरे देश ईरान से, beyond the limits of its own jurisdiction. लेकिन इंडिया का जुरिस्डिक्शन कहाँ तक चलता है? इंडिया में, ना कि इंडिया के बाहर, ठीक है। लेकिन नेशनल ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं उसके? कि उसको ऑयल चाहिए, तो वो ऑयल मिलेगा कहाँ से? ईरान से मिलेगा। तो एक foreign policy के तहत वो कुछ ऐसे एक्शन लेगा जो उसके नेशनल ऑब्जेक्टिव्स पूरे करेंगे, लेकिन कहाँ से? उसके limit of its own jurisdiction, उस देश के बाहर से। तो ये एग्जाम्पल अब समझ गए हम लोग, ठीक है। They further contend that foreign policy of states is something more than the collection of several specific policies which it pursued with respect to individual countries. वही बात है। सी सी रॉडी यहाँ पे क्या कहते हैं, foreign policy formulation, implementation of group of principles which shape the behavior of state while negotiating with other states to protect or further its vital interest. बात इनकी भी वही है, बस बोलने का तरीका अलग है। foreign policy इनके हिसाब से फॉर्मुलेशन, फॉर्मुलेशन का मतलब बनाना, इम्प्लीमेंटेशन का मतलब लागू करना। तो foreign policy है कुछ प्रिंसिपल्स को बनाना पहले और उनको इम्प्लीमेंट करना, ठीक है, जो एक स्टेट के, स्टेट का मतलब एक कंट्री के बिहेवियर को, व्यवहार को सेट करेंगी कि वो दूसरे स्टेट से कैसे वो व्यवहार करता है कि उसके, उस देश के अपने वाइटल इंटरेस्ट निकल आए। जैसे चाइना हम लोगों का दुश्मन है, इंडिया का माना जाए तो चाइना और पाकिस्तान दुश्मन हैं, ठीक है, these are enemy countries. लेकिन अब इसके तहत हमारे वाइटल इंटरेस्ट चाइना से भी पूरे होंगे, इसलिए ट्रेड हम लोग करते हैं जबकि बॉर्डर इश्यूज बने रहते हैं। ठीक है, एक देश अपने इंटरेस्ट को पूरा करता है, उसके तहत foreign policy काम करती है कि वो कुछ ग्रुप ऑफ प्रिंसिपल फॉर्मुलेट करती है, इम्प्लीमेंट करती है, जिसके तहत एक स्टेट और दूसरे स्टेट का बिहेवियर चेंज हो जा रहता है। अलग-अलग ट्रेड के मामले में हम लोग फ्रेंड्स हैं, और जबकि देखा जाए कि बॉर्डर इश्यूज़ पे लेके काफ़ी हम लोग खटापटी बनी रहती है, लेकिन हम लोग अपने वाइटल इंटरेस्ट किसी भी तरीके से पूरे कर लेते हैं। फ्रैंकल की बात अगर करें, foreign policy is the decisions and actions which involve to some appreciable extent relations between one and one states and other states. वही है बात कि foreign policy decisions हैं यानी कि और एक्शंस हैं। डिसीजंस का मतलब हम लोग हमने क्या निर्णय लिए, एक्शंस का मतलब क्या हमने कार्य किया। ठीक है, तो कुछ हद तक कुछ हद तक सम रिलेशन एक्शन रिलेशंस कुछ हद तक रिलेशंस पर डिपेंड करती है एक स्टेट और दूसरे स्टेट। यहाँ पे स्टेट का मतलब international relations में कंट्री होता है। ठीक है, मेन पॉइंट क्या है, foreign policy इन्वॉल्व करती है डिसीजन बनाना और उसको इम्प्लीमेंट करना, और ये कहा गया है ये सब एक रिलेशनल है। रिलेशनल का क्या मतलब, it is relational in the sense that intention of the foreign policy, that intention of the foreign policy is to influence the behavior of other states because nothing is equal in the international system. वही हमने इंडिया चाइना के एग्जांपल से बात समझ सकते हैं कि foreign policy का मेन इंटेंशन ये होता है कि दूसरे हम लोग अपने बिहेवियर को इन्फ्लुएंस कर सकें टाइम्स के साथ, अदर एक्टर्स के साथ, यानी कि अदर स्टेट्स के साथ, चेंजिंग टाइम के साथ, क्योंकि कुछ भी इक्वल नहीं है इंटरनेशनल सिस्टम में। कभी आप दोस्त हैं, कभी आप दुश्मन हैं, एक फैक्टर पे आप दोस्त हैं, कभी एक फैक्टर पे दूसरे फैक्टर पे आप दुश्मन हैं। ठीक है, every state requires resources, economic goods, military know how, political and strategic support and cooperation and others, as well as coordination with all other actors. On the whole, it can be said that foreign policy is our strategies devised by government to guide their action in the international. Her state की कुछ ना कुछ ज़रूरतें होती हैं। इकोनॉमिक संसाधन, कोई भी ऐसा नहीं है कि उसको ट्रेड ना करनी पड़े। ठीक है, हर किसी को इकोनॉमिक गुड्स चाहिए, ट्रेड करनी पड़ती है, जिसके लिए मिलिट्री एक स्टेट्स की बाउंड्रीज को प्रोटेक्ट करने के लिए चाहिए, उसके डोमेस्टिक के लिए पॉलिटिकल चाहिए, और कुछ strategic support, domestic and strategic support, strategic military के ही अंदर आ जाएगा। और कॉपरेशन, कुछ स्टेट्स का कॉपरेशन और coordination of with other all other actors. अकेले कोई भी स्टेट इंटरनेशनल नहीं चल सकता। इसीलिए कई ग्रुप्स बनते हैं, ठीक है, जिसके तहत कोई कोऑर्डिनेट करते हैं, ट्रीटी साइन होती हैं। ऑन द होल पूरा अगर हम निचोड़ देखें, foreign policy in is our strategies devised by government to guide their action in the international arena. कि मेन ये देखा जाए foreign policy जो है एक स्ट्रेटजी होती है गवर्नमेंट के द्वारा बनाई हुई कि उनके actions international politics, international field में कैसे वो चल सकें। Determinants of foreign policy.